Hello friend, welcome back to E learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है। आज बात करेंगे सेट टू की। इससे पहले हम सेट वन को कर चुके हैं। आपको बता दें कि अगर आप यूपी से हैं और यूपी में आपने क्या दिया हो, अगर टीजीटी पीजीटी फॉर्म भरा हो कौन सा 2022 का, तो अब आप क्या करें, तैयारी में लग जाएं। चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट से हों, क्योंकि प्लस यहाँ पे पीजीटी में पोस्ट बढ़ रही हैं और टीजीटी में जितनी थी पहले उतनी ही है। तो यहाँ पे पीजीटी का जो लेवल रहेगा एग्जाम का वो थोड़ा आ, मतलब यहाँ पे मॉडरेट मिल सकता है, बट टीजीटी का जो रहेगा वो मॉडरेट नहीं रहेगा। ध्यान रखिएगा, कठिन ही बनेगा, डिफ़िकल्ट ही रहेगा जहाँ तक संभावना है, क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन अधिक होता है टीजीटी में। चलिए तो यहाँ पर बात कर लेते हैं प्रैक्टिस सेट टू की। और इससे पहले हम प्रैक्टिस सेट वन कर चुके हैं, जिसमें हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टों को देखा था, प्लस उसके साथ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चनों को देखा था। ठीक है, आज का प्रैक्टिस सेट टू शुरू करने से पहले उसी मोटिवेशन कोड के साथ जो आपको ऊर्जावान रखेगा तथा औरों से बेटर तथा अलग करने के लिए प्रेरित करता रहेगा, क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं, आप हार नहीं सकते क्योंकि आपने हार मानी नहीं। तो हंस मुस्कुरा रोना कम कर दे, जिंदा है तो ज़िंदगी की नाक में दम कर दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। यहाँ पे बात करते हैं कुछ, यहाँ से आपको मे बी यहाँ पे अगर टीजीटी में देखा जाए तो आपको वन क्वेश्चन मिल जाता है और पीजीटी में देखा जाए तो यहाँ पे टू क्वेश्चन आपको मिल जाता है देखने के लिए। अगर बात की जाए निसंक्रमण की विधियों की या प्रकारों की, देखिए कभी-कभी यहाँ पे टीजीटी में भी दो मिल जाते हैं, मे बी डिपेंड करता है पैटर्न किस तरह का यहाँ पे रखा जा रहा है। तो बट एक क्वेश्चन तो यहाँ से कंपलसरी बनता ही बनता है। तो आपको हल्का सा पता होना चाहिए कि कौन सा निसंक्रमण किस टाइप का है, बस इतना से पता होने से एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन सही चला जाता है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर निसंक्रमण की विधियाँ या प्रकारों की, टाइप का है या मेथड का है, बात एक ही हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन टाइप्स होते हैं, कौन से, भौतिक भौतिक निसंक्रमण, प्राकृतिक निसंक्रमण और रासायनिक निसंक्रमण। ठीक है, प्राकृतिक हो गया, रासायनिक हो गया और भौतिक हो गया। जैसे हर चीज़ तीन टाइपों में मोस्टली डिवाइड होती है, ऐसे यहाँ पे भी है। निसंक्रमण का मतलब समझिए संक्रमण को रोकने वाला। ठीक है, इसको इजी भाषा में आप ऐसे समझ सकते हैं, संक्रमण को रोकने वाला, इसीलिए कहते हैं उसे निसंक्रमण, यानी संक्रमण को इसने रोक दिया। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं, सबसे इजी जो है वो है प्राकृतिक निसंक्रमण। आपने देखा होगा कि प्राकृतिक निसंक्रमण कैसा है, तो वो सूर्य का प्रकाश और ताप है। आपने अचार, पापड़ और जो भी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हमें लॉन्ग टाइम तक यूज़ करना होता है, उन्हें हम धूप दिखाते हैं तथा सूर्य के प्रकाश और ताप में रखते हैं, यानी धूप दिखाते हैं तो वो ताप हो जाता है और प्रकाश भी सूर्य की किरण से हमें मिलता है। चलिए अब बात कर लेते हैं ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन भी यही काम करती है क्योंकि उन्हें सुखाती है, ड्रायर ड्रायर करती है, तो इसलिए ये क्या हो जाती है, निसंक्रमण क्रिया हो जाती है। ठीक है, चलिए यहाँ पे अब बात कर लेते हैं दूसरा टाइप कौन सा है, उसका भौतिक निसंक्रमण। ठीक है, भौतिक निसंक्रमण की बात करें तो जलाना, कुछ चीज़ें हम भून कर क्या करते हैं उन्हें सेफ रख सकते हैं। बाष्प या क्या है, वाष्प या फिर भाप द्वारा सुखाना, फिर उबालना, फिर सूखी गर्म हवा देना। आपने देखा होगा हम क्या करते हैं, गर्म हवा देकर भी चीज़ों को सुखा देते हैं, उबाल कर भी उन्हें हम लॉन्ग टाइम तक रख सकते हैं। ठीक है, कुछ अचार आपने देखे होंगे उबाल कर फिर हम उनमें मसाले मिलाते हैं, जैसे गाजर का अचार, नींबू का अचार, इसी मेथड से बहुत से डालते हैं और बहुत से किससे डालते हैं तो बहुत से इस मेथड से डालते हैं, सूर्य का प्रकाश एवं ताप के द्वारा क्या कई दिनों तक उस अचार को धूप में सुखाते हैं, फिर उसके बाद डालते हैं। चलिए रासायनिक निसंक्रमण, अगर यहाँ पे बात की जाए तो ये कैसा है, तरल रासायनिक निसंक्रमण है, भौतिक रासायनिक भी निसंक्रमण है, मतलब तरल रासायनिक निसंक्रमण है, गैसीय रासायनिक निसंक्रमण है और ठोस है, यानी ये तीनों ही अवस्थाओं में हमको मिलता है। कौन, रासायनिक, ठीक है, ठोस, यहाँ पे तरल मतलब तरल द्रव्य कहते हैं ना, इसी तरह से यहाँ पे देखिए, यहाँ द्रव्य, गैस और ठोस तीनों ही अवस्थाओं में ये हमें रासायनिक मिलता है। तरल को ही हम द्रव्य कह देंगे, ठीक है, तो गैस में और ठोस में, इस तरह आप इसे याद रख सकते हैं। बात करते हैं तरल या द्रव्य रासायनिक निसंक्रमण की, तो ये फिनाइल हो गया जिसे आप पोंछे में डालते हैं, फार्म यहाँ पे है फॉर्मेलिन हो गया, और यहाँ पे बात करते हैं कार्बोलिक एसिड हो गया, यहाँ पे लाइजॉल हो गया, आइजॉल हो गया। कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि अभी कोविड जो वायरस चला था उसके लिए हमने किस <clears throat> रासायनिक निसंक्रमण का यूज़ किया था। ठीक है, पानी के घोल में आपने देखा होगा कई जगह उसके छिड़काव होते थे और कई नगर निगम की तरफ से तो गलियों में पूरे पूरे में छिड़काव होते थे। तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे उस रासायनिक घोल में किसका घोल था। गैसीय अगर रासायनिक निसंक्रमण की बात की जाए तो सल्फर डाइऑक्साइड है और क्लोरीन गैस है। ठीक है, क्लोरीन गैस जो है वो इम्पोर्टेंट गैस है और पूछी भी जा सकती है। ठीक है, आपको हिंट के लिए बताते हैं कि यही जो गैस थी उसका ही घोल इस्तेमाल हुआ था ज़्यादातर। चलिए ठोस रासायनिक निसंक्रमण संक्रामक की बात की जाए तो निसंक्रामक क्या है, तो वो चूना, चूने चूने का सबसे ज़्यादा फ़ायदा क्या होता है कि चूने का डेली सेवन एक सीख के बराबर आपको कैल्शियम की मात्रा देता है। तो चूना भी क्या है, निसंक्रामक निसंक्रामक है, क्योंकि चूने में कैल्शियम की मात्रा होती है। पोटेशियम परमैंगनेट, इसमें अगर बिच्छू वगैरह खा जाता है तो उस पर लगा दिया जाता है। ब्लीचिंग पाउडर ये सफाई में काम आता है, सब्जियों वगैरह के धोने में। नीला तोता भी आपकी जैसे घाव वगैरह होता है उसको साफ करने में काम आता है। ठीक है, तो ये हमने बात कर ली किसकी, तो यहाँ पे हमने किसकी बात की है, तो याद रखिएगा हमने यहाँ पे बात की है निसंक्रम निसंक्रमण या फिर निसंक्रामक के में कौन कौन से पार्ट आ जाते हैं या कौन कौन से टाइप हैं या कौन कौन से मेथड हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, निसंक्रामक का मतलब हो जाता है संक्रमण को रोकने वाले। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे, हम सोच रहे हैं यहाँ से हर बार एक क्वेश्चन बनता है जीवाणु और आपके यानी बैक्टीरिया से हर बार एक क्वेश्चन बनता है, तो बनता ही बनता है। तो शॉर्ट ट्रिक के साथ कि कौन सा किस जीवाणु से होता है और कौन सा विषाणु से होता है, इस तरह से एक ट्रिक बना के और मतलब शॉर्ट शॉर्ट मैटर में आपको दे दिया जाए, क्योंकि यहाँ पे अभी शॉर्ट नहीं है। बट बात करते हैं विब्रो कैलोरी, बहुत बार पूछा जाता है। तो विब्रो कैलोरी क्या है? तो ये हैजे का क्या है? जीवाणु है। ये इसकी आकृति कैसी होती है? जैसे राइटिंग में कॉमे की तरह, जैसे कॉमा लगाते हैं उसकी तरह इसका इसका ये होता है, वो साइज होता है। देखिए इस तरह का इसका साइज होता है। ये हैजे के क्या है, हैजा जो होता है गर्मियों के मौसम में बहुत होते हैं, हैजे के जीवाणु हैं विब्रो कैलोरी। चलिए अब बात करते हैं एमसीक्यू टाइप क्वेश्चनों के। पहला देखते हैं संक्रामक रोगों का संक्रमण किन के द्वारा होता है। तो यहाँ पे याद रखिएगा वायु द्वारा, कीटों द्वारा, भोजन तथा जल द्वारा। तभी तो कहते हैं कि बारिश के टाइम में बाहर का भोजन नहीं खाना चाहिए, तो इन तीनों के द्वारा होता है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा इनमें से सभी के द्वारा। देखिए नेक्स्ट देखते हैं ठोस विसंक्रमण संक्रामक है। तो ठोस विसंक्रामक क्या है इसमें से? तो चूना जो है वो ठोस विसंक्रामक है। आपने देखा होगा चूना को हवा लगने दो, पैकेट से बाहर कर दीजिए तो वो बहुत ठोस हो जाता है। किस जीवाणु द्वारा क्षय रोग फैलता है? तो यहाँ पे बेसिलस के द्वारा क्षय रोग फैलता है। नेक्स्ट, प्लेग रोग फैलता है तो चूहों के द्वारा। ये कोविड से पहले जो महामारी आई थी वो कौन थी? तो याद रखिएगा प्लेग ही थी जो चूहों के द्वारा फैलाई गई थी या चूहों के द्वारा फैली थी, जिसमें जिसमें लोगों के मरने की संख्या भी निश्चित नहीं हो पाई थी। कुष्ठ रोग के जीवाणुओं को कहते हैं तो माइकोबैक्टीरियम लेपी जो है वो कुष्ठ रोग के किसको कहते हैं? तो याद रखिएगा कुष्ठ रोग के जीवाणुओं को कहते हैं या बैक्टीरियाओं को कहते हैं। मक्खियों द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तो हैजा क्या है? मक्खियों के द्वारा फैलता है। अभी बताया था तो यहाँ पे बेसिलस जो है उसके द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, वो अपने मक्खियाँ क्या करती हैं, इसकी वाहक हो जाती हैं, क्योंकि वो क्या करती हैं, अपने पैरों में उस गंदगी को ले आती हैं और जिस खाने पर वो बैठ जाती हैं उस खाने को खाने के बाद ही ये रोग फैल जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सामान्यतः व्यक्ति के शरीर का तापक्रम होता है, तो यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे सिक्स नहीं है फ़ारेनहाइट। कभी-कभी क्या होता है, अगर सिक्स होता है तो मे बी वहाँ पे आंसर कभी-कभी सिक्स मान लिया जाता है, पर एक्चुअल में क्या है तो 98.4 फ़ारेनहाइट डिग्री है। सेल्सियस की बात करें तो याद रखिएगा सैंतीस सेल्सियस है। रेबीज रोग का कौन सा लक्षण है? तो ये पानी से डरना क्या है, रेबीज रोग का लक्षण है। जिस भी व्यक्ति को रेबीज रोग हो जाता है उसे पानी में क्या है, पिल्लों की आकृति या पप्पी या क्या कहें डॉग के बच्चों की दिखाई देने लगते हैं, तो इसलिए वो पानी से डरता है और पानी को पीता नहीं है, प्यासा ही कभी-कभी मर जाता है। तो रेबीज रोग का लक्षण क्या है? तो पानी से डर लगना।
संक्रामक रोग कौन सा है? तो प्लेग है। संक्रामक रोग कौन सा है? तो प्लेग होता है, याद रखिएगा। प्लेग किससे फैलता है? तो याद रखेंगे चूहों के द्वारा फैला फैला था या फैलाया गया था, कहते भी समझिए, क्योंकि कुछ वीडियोस अगर आप देखेंगे कि प्लेग रोग भारत में कैसे फैला तो दिखाती हैं। मलेरिया रोग फैलता है तो याद रखें मच्छर के द्वारा। मलेरिया रोग किसके द्वारा? तो मच्छर के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ रासायनिक विसंक्रामक नहीं है। रासायनिक विसंक्रामक पूछे हैं तो अभी हमने बात कर ली थी, ब्लीचिंग पाउडर रासायनिक है, चूना पोटे, पो, यहाँ पे पोटेशियम परमैंगनेट भी रासायनिक है, जबकि जलाना कैसा है, ये रासायनिक नहीं है, क्योंकि आपने यहाँ पे देखा था कि जलाना किस टाइप का था, तो देखिए जलाना बाष्प द्वारा या भाप द्वारा सुखाना, तो ये भौतिक में आ जाते हैं, क्योंकि आपके पास भौतिक साधन हैं। भौतिक देखें ना, घर, जब घर के साधनों को हम बांटते हैं तो मानवीय साधन और भौतिक साधन, मानवीय साधन में वो सभी साधन आ जाते हैं जो हमारी बॉडी पे इफेक्ट डालते हैं या हमारी बॉडी के द्वारा होते हैं। जी भाषा में ऐसे समझिए, जिसका जो जो हमारी बॉडी के द्वारा पूरे हो सकते हैं और की आवश्यकता ना पड़े, वो सभी मानवीय हैं। और जबकि भौतिक कौन से हैं जिनमें हमें साधन की आवश्यकता पड़े, वो सभी भौतिक साधन हैं। संक्रामक रोग कौन सा है? तो यहाँ पे प्लेग हो गया था। नेक्स्ट हमने यहाँ तक देख लिया जलाना। जलाना क्या है? भौतिक साधन है। नेक्स्ट देखते हैं बहुत से रासायनिक विसंक्रमण है, ये तो याद रखने के लिए है। तपेदिक रोग के रोगाणुओं को कहते हैं, तो तपेदिक रोग के माइकोबैसिलस ट्यूबरक्लोसिस बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये, ठीक है, बहुत पूछा जाता है। रोगाणु कौन सा है? तो माइको माइक्रोबैसिलस ट्यूबरक्लोसिस जो है वो तपेदिक का रोगाणु है। अब बात करते हैं डीपी, यहाँ पर डीपीटी का टीका किन या किन रोगों की रोकथाम के लिए लगाया जाता है? तो वह डिप्थीरिया, काली खांसी व टिटनेस। डिप्थीरिया, काली खांसी व टिटनेस की क्या है रोकथाम के लिए लगाया जाता है। पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? तो वो रेबीज होता है। जो पागल कुत्ता अगर किसी को काटता है तो कौन सा रोग हो जाता है? रेबीज नामक रोग हो जाता है, ठीक है। पागल कुत्ता जो काटता है तो याद रखिए, अगर हम क्या करते हैं, सरकारी जो इंजेक्शन आते हैं कुत्ते के काटने के, अगर वो नहीं लेते हैं तो कुत्ता काटने पर हमें रेबीज हो जाता है। चलिए नेक्स्ट, आज के टॉपिक में बस इतना ही। नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद। सेशन आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दूसरा आपका काम है कि आपको ये बताना है कि कोविड के टाइम पे गलियों में, मोहल्लों में और आपको सार्वजनिक जन जगहों पर पानी के छिड़काव देखने को मिले तो उस पानी में कौन सी गैसीय या कहें कौन सा निसंक्रमण मौजूद था, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।